नमस्कार, SBI Bank ने अपने official app Yono में एक खास update किया है अब Yono registration करने के लिए SIM card को verify करना अनिवार ये कर दिया गया है ध्यान दीजिए, अगर आप कोई सटिक और ताजा update देख रहे हो तो आप Take India देख रहे हो मतलब अब आप उसी mobile में Yono registration कर सकते हो जिस mobile में आपके account में link नमबर का SIM card मुझूद हो तो चलिए आपको आपके mobile में Yono registration कैसे करना है वो बता देती हूँ सबसे पहले आपको आपके mobile में प्ले स्टोर में जाकर Yono टाइप करना है वहां से आपको Yono install करना है अगर आपके पास पहले से Yono install है तो आपको वहां पे update का option बताएगा उस पे click करके Yono को update कर लेना है अब आपके mobile में Yono install हो चुका है जैसे ही आप Yono को open करोगे आपके सामने media access के लिए allow का option आएगा आपको allow पे click करना है जैसे ही आप allow पे click करोगे आपके सामने एक नई screen open होगी और यह वही screen होगी जहाँ पे आपको अपने mobile नमर को verify करना है इस screen पर आपको SIM verify करने के लिए दो option मिलेंगे SIM first और SIM second यहाँ पर आपको उसी को select करना है जो SIM card आपके account से link हो उस पे select करके next बटन पर click करे यहाँ पर आपको एक चुटी सी बात और बता देती हूँ कि आपका जो SIM card है वो recharge होना चाहिए क्योंकि यह सारी process SMS के दवारा होगी जैसे ही आप next पर click करोगे आपसे कुछ second का time लिया जाएगा यह वही समय है जिसमें you know आपके mobile नमर को verify करेगा जैसे ही mobile नमर verify हो जाएगे आपके सामने proceed का option आएगा आपको proceed पर click करना है अब आपके सामने एक नई screen open होगी जिसमें आपको आपकी net banking के user ID और password डालने है जैसे ही आप अपने user ID और password डालोगे तो आपको submit पर click करना है जैसे ही आप submit पर click करोगे तो आपके registered mobile नमर पर एक OTP आएगा वो OTP यहाँ पर enter करके next बटन पर click करें अब आपके सामने जो नई screen आ रही है उस पर you know के कुछ terms and condition दिखाए दे रहे हैं यहाँ पर आपको next बटन पर click करना है जैसे ही आप next बटन पर click करोगे आपके सामने एक नई screen ओपन होगी जिसमें आपको आपके mpin इंटर करने है इसमें ध्यान यह रहे है कि आपके mpin और re-enter mpin दोनु सेम होने चाहिए mpin इंटर करके next बटन पर click करें जिसे ही आप next button पर click करोगे आपके सामने successfully का message आजाएगा मतलब अब आपका you know registration हो गया है वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप YouTube पे देख रहे हो तो चैनल को subscribe कीजिए Facebook पे देख रहे हो तो page को like कीजिए और मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईए अच्छा लगा तो share कीजिए जैहिन